बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Stats 301 lecture number 34। ये वीडियो मैंने अपलोड की थी लेकिन उसमें एरर है और उस वजह से ये चल नहीं रही, तो मुझे दोबारा बनानी पड़ी। अब मैं ये वीडियो जो है वो डिवाइड करूँगा दो हिस्सों में, और पहले हिस्से में मैं डिस्कस करूँगा एफिशिएंसी को और मेथड ऑफ मोमेंट्स को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। व्यूअर्स, यहाँ पे जो डिस्कस होने वाले हैं वो एफिशिएंसी है, मेथड ऑफ मोमेंट्स है इस पार्ट के अंदर, और मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर और method of maximum likelihood discuss होंगे कॉन्फिडेंस इंटरवल फॉर मीन के साथ लेटर ऑन। तो स्टार्ट करते हैं। As a sample is only a part of the population, it is obvious that the larger the sample size, more representative we expect it to be a population from which it has been drawn. In agreement with the above argument, we will expect our estimate to be close to the corresponding parameter if the sample size is large. Hence, we will naturally be happy if the probability of our estimator is being close to the parameter increase with the increase in the sample size. As such, consistency is a desirable property. Another important desirable quality of a good point estimator is efficiency. तो यहाँ पे बात हुई है, हम जब एक पॉपुलेशन को लेते हैं तो पॉपुलेशन का एक पार्ट है सैंपल। सैंपलिंग से किसी न किसी हवाले से हम वाकिफ़ हैं। एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे जब आप किसी रिप्रेजेंटेटिव से मिलते हैं तो वो आपको अपनी कंपनी में तैयार होने वाली जो मेडिसिन होती हैं उसका आपको वो एक सैंपल देता है कि ये मेडिसिन है, ये फार्मूला है, आप इसको जो है वो अपने जो मरीज़ हैं उनके ऊपर ट्राई करें और देखें, अगर ये ज़्यादा बेनिफिशियल है तो दूसरों से कंपेयर फिर आप इसको सजेस्ट करें।
तो उसके अंदर जो आ, जो बात डिस्कस हो रही है वो ये है कि पॉपुलेशन जब हम लेते हैं तो उसका जो पार्ट है वो एक सैंपल हम लेते हैं, सैम्पलिंग करते हैं। अमूमन हम जब कोई कंडक्ट करते हैं सर्वे वगैरह तो उसमें अगर रिसोर्सेज ज़्यादा ना हो तो फिर कोशिश होती है कि सैम्पलिंग से काम लिया जाए। यहाँ पे बात ये है कि जब सैम्पलिंग साइज़ जो है वो लार्ज है, इंक्रीज़ हो रहा है पैरामीटर के साथ, पैरामीटर अगर बढ़ रहा है तो फिर जो है वो एस्टिमेटर जो है उसके जो सैम्पलिंग का जो साइज़ है वो भी इंक्रीज़ हो रहा है, दोनों इंक्रीज़ हो रहे हैं। कहने का मकसद ये है कि पैरामीटर इंक्रीज़ हो रहा है सैंपल साइज़ के इंक्रीज़ होने में, यानी यहाँ पे अगर हम इसको यूँ कहें कि ये जो थीटा है, थीटा ये इंक्रीज़ हो रहा है किसके इंक्रीज़ होने में, सैंपल के साइज़ के, जिसको हम पॉपुलेशन सैंपल जो है वो इसके इंक्रीज़ होने में ये इंक्रीज़ हो रहा है तो ये भी इंक्रीज़ हो रहा है। ठीक है, ये दोनों इंक्रीज़ हो रहे हैं। ये जो सिचुएशन है इसमें कंसिस्टेंसी है और ये कंसिस्टेंसी जो है ये रिक्वायर्ड है। ये यहाँ पे हमें रिक्वायर्ड है कंसिस्टेंट, यानी एक चीज़ एक तरफ से अगर सैंपल का साइज़ बढ़ रहा है, दूसरी तरफ से कॉरस्पॉन्डिंग पैरामीटर जो है वो भी बढ़ रहा है, दोनों बढ़ रहे हैं, दोनों इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो यहाँ पे जो कंडीशन है वो फुलफिल कर रही है और कंसिस्टेंसी है। दूसरी चीज़ एफिशिएंसी है। एफिशिएंसी से मुराद ये है, एफिशिएंसी से हम बड़ी अच्छी तरीके से वाकिफ़ हैं, लेकिन यहाँ पे एज ए सैंपल के तौर पे हम जब इसको लेते हैं तो यहाँ पे एफिशिएंसी ये होती है कि अनबायस्ड एस्टिमेटर जो है वो एफिशिएंट होगा जहाँ पे उसका वेरिएंस जो है वो स्मॉलर होगा दूसरी डिस्ट्रीब्यूशन के उसी तरह की सेम जो एस्टिमेटर है उसके जो सैम्पलिंग है उससे हमारा जो अनबायस्ड एस्टिमेटर होगा वो स्मॉलर। कहने का मतलब यह है कि हमारे पास मिसाल के तौर पे दो, थोड़ा सा यहाँ वर्ड कन्फ्यूजन है, बात ये हमारे पास दो एस्टिमेटर हैं, एक को हम कहते हैं टी वन और दूसरे को कहते हैं टी टू। ये दो एस्टिमेटर हैं हमारे पास। तो टी वन का अगर वेरिएंस, ये वेर ये वेर जो है टी वन का, ये अगर लेस देन है टी टू के वेर से, वेरिएंस से, टी टू के वेरिएंस से टी वन का वेरिएंस स्मॉलर है, तब जो हमारे पास एफिशिएंसी आएगी, जो हमारे पास एस्टिमेटर होगा वो एफिशिएंट एस्टिमेटर होगा। ठीक है, एफिशिएंट क्यों होगा? चलें आपको यहाँ पे नीचे ये जो डायग्राम बनी हुई है ये इससे हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन टी वन का जो है वो स्मॉलर है टी टू के डिस्ट्रीब्यूशन से। अब डिस्ट्रीब्यूशन से मुराद क्या है? यहाँ पे उसने कहा वेरिएंस जो है वो स्मॉलर होना चाहिए। तो हमारे पास मीन से जो डिफरेंस हम निकाल देते हैं, यानी मीन से जो डिफरेंस होता है वो मीन से जो डिफरेंस है वो वेरी हो रहा होता है, वेरी हो रहा होता है। तो ये देखें, ये हमारा मीन है, इससे जब मीन या मीडियन, इससे जब फासला बढ़ रहा है इस तरफ को, तो ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें वेरिएंस इंक्रीज हो रहा है, इस तरफ इंक्रीज हो रहा है, जबकि ये जो हमारी पोजीशन है, ये जो ऊपर को जा रही है, ये ये देखें, ये फासला इस तरफ इस तरफ को फासला कम है। ये देखें, ये इस तरफ नहीं फैला हुआ, ये दाएं और बाएं तरफ मीन से डेविएट नहीं हो रहे, उनका डिफरेंस ज़्यादा नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन जहाँ पे वेरिएंस कम है, जहाँ पे वेरिएंस कम है, उस सिचुएशन को हम एज कंपेयर टू दूसरी ऐसी सैम्पलिंग एस्टिमेटर के साथ जब हम कंपेयर करें जहाँ पे वेरिएंस ज़्यादा है, मिसाल के तौर पे जो अभी हमने बात की, ये जो वेरिएंस है ये ज़्यादा है और ये जो है कम है, तो ये कम वाला यानी फ़र्क जिसमें कम है ये मोर एफिशिएंट है, और जिसमें ये फासला ये फ़र्क ज़्यादा है ये लेस एफिशिएंट है। अब रिलेटिव की बात करें तो रिलेटिव आपको जिस तरीके से टी वन को टी टू से कंपेयर करें या टी टू को टी वन से कंपेयर करें, वो सिचुएशन देखनी पड़ती है। यहाँ एफिशिएंसी अगर हम टी वन को टी टू से कंपेयर करें तो ये हमारे पास फार्मूला है एफिशिएंसी का। ठीक है जी। अब आपने एफिशिएंसी को मालूम करने के लिए पहले वेरिएंस निकालना है। वेरिएंस आपने निकालना है टी टू का या टी वन का निकालें, फिर बाद में टी टू का निकालें, निकालना तो दोनों का है। ठीक है, ये वेरिएंस निकालना है, वेरिएंस का फार्मूला लगाना है। ठीक है, और वेरिएंस का फार्मूला लगा के ये आपने टी टू का वेरिएंस मालूम करना है, फिर टी वन का वेरिएंस मालूम करना है और उसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास एफिशिएंसी आएगी। तो ये तो Good Estimation यहाँ पे जो हम कर रहे हैं वो उसमें एफिशिएंसी को हमने डिस्कस किया। तो लो जी, हमारे आज के इसमें हमारे पास एफिशिएंसी जो है वो यहाँ से ये मालूम हुई कि वेरिएंस अगर किसी सैंपल के एस्टिमेटर का वेरिएंस जो है वो स्मॉलर है, sample mean is smaller than the other distribution of sample median और मीन, तो फिर यहाँ पे ये एफिशिएंट है। मतलब यह है कि वेरिएंस कम होना चाहिए, ठीक है। अब जो दूसरी बात मैंने कही कि मैं मोमेंट्स की बात करूँगा, तो मोमेंट्स में मेथड ऑफ मोमेंट को डिस्कस करते हैं और कुछ इस तरीके से है कि method of moment which is due to Karl Pearson, और इसमें कैलकुलेट करते हैं few moments of the sample value and equating them to corresponding moment of population. तो क्या करना है, सबसे पहले हमने कुछ मोमेंट्स निकालनी है, first moment, second moment, third moment या फोर्थ मोमेंट। फर्स्ट मोमेंट अमूमन होती है, वो हमारे क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी मोमेंट्स हमने निकालनी है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, वो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है जी। और उसको फिर इक्वेट करना है कॉरेस्पॉन्डिंग मोमेंट्स ऑफ पॉपुलेशन के साथ, जो पॉपुलेशन की मोमेंट्स दी होगी उसके साथ हमने इसको इक्वेट करना है। और फिर जब हम इसको इक्वेट करेंगे तो उसके लिए हमें अननाउन पैरामीटर चाहिए होंगे। तो उसकी सिचुएशन कुछ इस तरीके से X one up to so on X N, यहाँ पे हमें मालूम नहीं है कि कौन होगा, वन होगा, टू होगा या थ्री होगा, up to so on X N तक हम जा सकते हैं। एन इज़ अ पॉपुलेशन। क्या है पॉपुलेशन जो है, एन होता है साइज पॉपुलेशन के अंदर, एन एक स्मॉल होता है, एक होता है लार्ज एन। तो यहाँ पे इसको भी थोड़ा सा क्लियर कर दें, ज़रूरी है। ये जो है वो सैंपल का होता है साइज, ये सैंपल साइज है, और ये जो है ये पॉपुलेशन का साइज है। Sample size capital N, population size small N, ये याद रखना है।
ठीक है, अब हम मोमेंट लेते हैं। मोमेंट डेविएशन हम ले आए आर वन, आर हमारे पास one two three four five up to one कुछ भी हो सकता है, तो हम इसको लेंगे जी। मोमेंट होगी सिग्मा एक्स आई, आई से मुराद यहाँ पे लेंगे हम कहाँ से स्टार्ट होना है और कहाँ जाना है। आई टू आर, ये हमारी लिमिट्स है, डिवाइडेड बाय एन जो हमारा साइज़ है पॉपुलेशन का, उससे हमने इसको डिवाइड करना है। ये पॉपुलेशन का साइज़ है, पॉपुलेशन के साइज़ को ये हमारी मीन होती है समीशन एक्स और एन, ये हमारे पास अमूमन ये हम इसको मीन कहते हैं। ठीक है जी, और मीन के अंदर लिमिट्स हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है। तो let uniformly distributed on the interval zero to जो हमारे पास यहाँ पे थीटा है, तो हमने थीटा मालूम करना है यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर, और हमारे पास जो एक्स दिया हुआ है और थीटा हमने मालूम करना है इसकी वैल्यू को, और ये हमारा इंटरवल है। उसके लिए हमने इसकी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन को इस्तेमाल किया और इसका फंक्शन एक्स जो है उसको हमने लिखा है, ये किसके इक्वल है, वन आवर थीटा, ठीक है, और ज़ीरो से इसकी लिमिट है जो less than equal to x less than equal to theta, ये हमारा क्वेश्चन। ठीक है, अब हमने क्या करना है, हमने इसकी लिमिट्स को सबसे पहले तो हमने इस फर्स्ट मोमेंट को लेना है। फर्स्ट मोमेंट के अंदर हमने इसको जो है इसकी इंटीग्रेट करना है, और यहाँ पे इंटीग्रेट करने के लिए हम लिखते हैं फर्स्ट मोमेंट को जो हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। ये म्यू ये होती है जो मीन होती है पॉपुलेशन की, इसके ऊपर डैश लगाया हमने, तो ये डैश लगाने से ये हमारी आ गई फर्स्ट मोमेंट, और ये इक्वल है हमारे पास जो फंक्शन है वो ये है जो इंटीग्रेट हो रहा है ज़ीरो टू थीटा और एक्स हमें दिया हुआ है x f x function of x d x derivative, ये इंटर में आपने पढ़ा होगा। अच्छा जी, एक्स है और एफ एक्स है। अब यहाँ इसको हमने क्या कहा था कि हम इसमें पॉपुलेट करेंगे, इसको वो बराबर हुआ हमारे पास इसके, किसके, ये हमारी लिमिट आ गई इंटीग्रेशन की एक्स और एफ एक्स की जगह पे हमारे ऊपर जो वैल्यू एक्स है वो है वन ओवर थीटा और डी एक्स। हमने किया क्या किया है, एफ एक्स की जगह पे उसके ऊपर जो वैल्यू दी हुई थी वो हमने पुट की है। ठीक है जी। अब यहाँ तक तो हमने क्या किया, मोमेंट का फार्मूला लिखा, मोमेंट का फार्मूला लिखा, उसको इक्वेट किया, इक्वेटिंग किया, इक्वेट करके हमने उसको फंक्शन डाला, फंक्शन के अंदर उसकी वैल्यू पुट की। यहाँ तक हमने ये काम किया। आगे जो है अब लिमिट अप्लाई हो, हो रही है, तो थीटा जो है यहाँ पे ये जब हम इंटीग्रेट कर रहे हैं इसको तो आपको पता है कि ये वन ओवर थीटा जो है ये बाहर आ जाएगा कॉमन के तौर पे, और अंदर हमारे पास जो बचेगा वो ये बचेगा एक्स, और एक्स में पहले वैल्यू जहाँ पे कुछ नहीं होती वन होती है, ये देखें एक्स की जहाँ पे वैल्यू कुछ नहीं है वहाँ पे वन, और आपको पता है कि ये इंक्रीमेंट हो जाता है प्लस वन से, और divided by one plus one, ये सिचुएशन आई। तो यहाँ पे हमने इसको x power one plus one x power two divided by two limit apply हो गई ज़ीरो टू थीटा। अब हम ज़ीरो रखेंगे इसके अंदर एक्स की जगह पे, अगर हम ज़ीरो रखते हैं तो आपको पता है ज़ीरो डिवाइडेड बाय ये हमारे पास सिचुएशन जो आएगी वो ज़ीरो की आएगी। और चलें ये value one over theta into ये ज़ीरो स्क्वायर प्लस थीटा
को मालूम।
over two. Closing में लेके जाएं तो ये हमारे पास ये जो अब ये स्क्वायर है, ये ज़ीरो टोटली सारा ये ज़ीरो हो गया और ये जो बाकी बचा वो बचा है one over theta, one minute जी, वन ओवर थीटा ये बचा और इसके साथ ये जो अंदर बच रहा है वो बच रहा है जी थीटा स्क्वायर ओवर टू। ठीक है जी, ये थीटा और ये थीटा इससे कट गए, यहाँ पे बच गया एक थीटा और डिवाइडेड बाय टू बच गया है। तो ये सिचुएशन आ गई अब हमारे पास यहाँ पे। ठीक है जी, थीटा ओवर टू आ गया हमारे पास। अब हमने क्या कहा था कि हमने मोमेंट्स लेनी है one two three four five, वो हमें क्वेश्चन के अंदर दी हुई होगी हमारे पास, तो थीटा तक दी तो हमने थीटा के हिसाब से की, कहीं पे वन टू थ्री भी दिया होगा, तो हमने थीटा के हिसाब से इसको कैलकुलेट किया और यहाँ पे आगे जाके हमने इक्वेटिंग किया, इसके अंदर इंटीग्रेशन का काम किया, लिमिट अप्लाई की। अब हम जो है matching these moments we obtain कि हमारा हमने जो निकालना है यहाँ से वो निकालना है थीटा। तो आपको पता है कि ये जो मोमेंट्स होती हैं ये मीन मीन वन हमने निकाली है, ये हमारे पास है थीटा जो बचा हुआ था ओवर टू। ठीक है, हमने निकालना है ये वाला थीटा, तो ये टू यानी यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे मीन को और दूसरी तरफ से यहाँ पे भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास ये कट गया और यहाँ पे बचा टू मीन इक्वल थीटा। ये हमने थीटा मालूम कर लिया है और जो थीटा है वो अब इक्वल हो गया है टू एक्स बार मतलब मीन के। ठीक है जी, तो ने, आ, हमने जो मालूम करना था वो थीटा यहाँ पे फाइंड करना था, तो थीटा हमारे पास आ गया है जो कह रहे हैं another word moment estimator theta is just twice the sample mean, वो मीन से दुगना है थीटा।
तो यहाँ पे ये हमारे पास सिचुएशन ये जो हमने निकाली ऊपर और ये थीटा हमारे पास निकला, तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। दूसरा क्वेश्चन है इसमें जो है वो सैंपल साइज एन है वो तो दिया हुआ है, आ, उसके अंदर नॉर्मल पॉपुलेशन है, पैरामीटर उसका म्यू और उसके जो है वेरिएंस की बात हो रही है। तो यहाँ पे आपने find these parameter by the method of moments और ये स्टैंडर्ड डेविएशन मीन। तो इससे आगे आपने क्या करना है जी, आपने ये टू इक्वेशन होंगी यहाँ पे। एक तो हमने जो मीन है पॉपुलेशन की, म्यू जिसे कहते हैं म्यू, ये जो है ना म्यू, ये म्यू है, और एक तो ये है और दूसरा ये है। तो ये टू सैंपल मोमेंट्स हमने यहाँ पे लेनी है। वजह ये है कि हमने यहाँ पे पहले वेरिएंस निकालना है, वो वेरिएंस हमें चाहिए होगा। फर्स्ट मोमेंट हमारे पास यहाँ पे आई, इसका ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है कि फर्स्ट मोमेंट जब लेंगे, फर्स्ट मोमेंट क्या होगी, ये देखें एम वन डैश जो होता है वो मैंने पीछे भी लिखा, वो है सिग्मा एक्स ओवर एन और उसकी जो भी लिमिट होगी, सॉरी ये नीचे नहीं होगी, ऊपर लिखने में थोड़ी सी गलती है ये, क्योंकि नीचे जो है वो एन है, सैंपल का साइज है। ये जो हमारे पास है इसके ऊपर जो भी मूवमेंट्स होंगी ज़ीरो टू वन हो जो भी हो, डिवाइडेड बाय एन है। ये फर्स्ट मोमेंट है। सेकंड मोमेंट फिर ये हमारे पास जो आएगी वो भी लिखता हूँ मैं, वो हमारे पास जो है वो मोमेंट टू में से मोमेंट वन को जो है वो ऐसे माइनस करेंगे तो यहाँ पे सिचुएशन कुछ इस तरीके से आएगी कि वन आवर एन ही है, उसको हम एम दूसरी मोमेंट सेकंड मोमेंट के लिए हुआ ये है कि एक्स का स्क्वायर आ गया, समेशन एक्स स्क्वायर और आई जो भी होगा one two three divided by N.
ये स्क्वायर लिया जाएगा। ठीक है जी। अब क्वेश्चन कहता क्या है जी, सबसे पहले तो ये देखना, इसमें लिखा हुआ है एक्स वन से लेके एन तक सैंपल का साइज जो है वो सैंपल साइज एन है यहाँ पे नॉर्मल पॉपुलेशन का with parameter mu and variance यहाँ पे। Find this parameter by method of moments. तो पहला हमने तो जो है वो म्यू हम मालूम कर लेंगे मोमेंट्स के फर्स्ट मोमेंट को हम अप्लाई करते हैं। फर्स्ट मोमेंट को हमने अप्लाई करना है यहाँ पे और फिर हम लेंगे first moment is about zero R, ये हमारे पास सामने आ रही है फर्स्ट मोमेंट और ये फर्स्ट मोमेंट, ठीक है जी, और corresponding two moments of a normal distribution. जो फर्स्ट मोमेंट है वो मीन होती है और यहाँ पे जो सेकंड मोमेंट है उसमें मीन जो है वो उसके स्क्वायर लेके यहाँ पे एक्स का स्क्वायर लेके हम करते हैं कैलकुलेट, तो डिज़ायर एस्टिमेटर कुछ इस तरीके से होगा। Mu is equal to summation x i over n and mu two plus sorry variance two variance plus जो म्यू टू है इज इक्वल होगा जो सेकंड मोमेंट जो हमने उसको कहा था कि वो उसके लिए हम स्क्वायर लेंगे एक्स का, समीशन एक्स स्क्वायर ओवर एन। अब इसको हमने साइमल्टेनियसली सॉल्व करने की कोशिश की तो हमारे पास जो इक्वेशन है ये कट के म्यू जो है summation x i over n, ये हमें पता है समीशन एक्स ओवर एन जो होता है वो मीन ही होता है, और सेकंड जो है आ, वो स्टैंड वेरिएंस, वेरिएंस के लिए जब हम यहाँ पे समीशन एक्स आई यानी एक्स का स्क्वायर लेंगे और उसको डिवाइडेड बाय एन करेंगे और माइनस करेंगे उसमें से मीन को, तो ये हमारे पास आ जाएगा वेरिएंस। तो आई होप के कुछ समझ आई होगी, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन को मैं दूर कर देता हूँ एक सिंपल सा टेबल बना के। ये देखें जी, ये एक्स है और ये एक्स का स्क्वायर है, ठीक है जी। ये वन, ये टू, ये थ्री, वन का स्क्वायर वन, टू का फोर, थ्री थ्री द नाइन। ये डिफरेंस मैं बता देता हूँ। अब यहाँ पे साइज कितना है, एक इसको काउंट किया, दो इसको काउंट किया, तीन इसको काउंट किया, तो एन यहाँ पे is equal to three, N three है। चलें जी, अब हमारे पास मीन क्या आएगी, ये थोड़ा सा यहाँ पे सिंपली मैं बता रहा हूँ कि क्या होगा। सिंपली इसको ये जमा करें, summation x over N. Summation x से मुराद ये है इन सबको जमा कर लो भाई, तीन जमा दो पाँच और एक छः, छः, और साइज़ हमारे पास तीन है और इसका जवाब दो है। ये यहाँ का हमने मालूम किया। अब एक्स स्क्वायर को मालूम करते हैं। एक्स स्क्वायर के लिए जी वन फोर नाइन, ठीक है जी, लिखते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे क्या लिखेंगे जी, एक्स स्क्वायर के लिए हमने लिखना है summation x square over N is equal to one four nine था, वन फोर फाइव और नाइन फोर्टीन ओवर थ्री साइज था। तो ये हमारे पास जो आएगा वो आएगा, डिवाइड करके देख लीजिए फोर्टीन को फोर पॉइंट सिक्स। ये हमारे पास सिचुएशन। अब हमने फोर पॉइंट सिक्स निकाला, दूसरे का हमने टू जवाब निकाला है, ठीक है जी। तो ये हमने मालूम करना है अब यहाँ पे वेरिएंस। वेरिएंस क्या है? वेरिएंस है summation x square over n minus, ठीक है जी। तो ये हमारे पास इसका जो जवाब आ रहा है फोर पॉइंट सिक्स, या इसको हम ऐसे समीशन एक्स, इसको हम लिख सकते हैं समीशन एक्स ओवर एन जो मीन होता है। तो ये जवाब आया आया था हमारे पास टू, तो इसको माइनस करने से टू पॉइंट सिक्स। ये तो मिसाल के तौर पर मैंने आपको समझाया यहाँ पे कि ये इस तरीके से होगा। नेक्स्ट हमने लीस्ट स्क्वायर और लाइकलीहुड के ऊपर डिस्कस करना है। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।